हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी अच्छे और स्वस्थ होंगे। बच्चों, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, ये है कहानी Aam Ki Kahani. किसकी है? Aam Ki Kahani. और ये आपकी जो हिंदी की बुक है, कक्षा पहली की rimjhim, उसका दूसरा पार्ट है। कौन सा पार्ट है? दूसरा। ठीक है, तो हम आज Aam Ki Kahani, जो ये है Aam Ki Kahani, इसको देखेंगे और पूरा करेंगे। इससे पहले ज़रूरी बात कि यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे मेरी आगे आने वाली वीडियो का आपको समय पर नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं Aam Ki Kahani. ये है Aam Ki Kahani, देखते हैं। पहले ये देखिए एक चित्र दिया गया है, इसमें क्या देख रहे हैं आप? एक देख रहे हैं ये आम, और ये है कौवा, और ये है लड़की। तो पेड़ पर क्या है? पेड़ पर आम लटका हुआ है, और पेड़ को, पेड़ पर जो आम लटका हुआ है उसे लड़की ने भी देखा है और कौवे ने भी देखा है। फिर उसके बाद क्या होता है कि लड़की उस आम को देखकर बहुत खुश है, और आम को देखकर वो इतनी खुश है कि वो सोच रही है कि आम उसे मिल जाए। अब जो ये वाला चित्र है, इसमें क्या है? इसमें लड़की इस जो ये उसका भाई है उससे कहती है कि इस आम को वो किसी भी तरह तोड़ करके अपनी बहन को दे दे। तो कौवा भी देखिए यहाँ बैठा हुआ है और कौवा भी उस आम की तरफ देख रहा है। उसके बाद आगे देखते हैं, ये देखिए लड़का जो इसका भाई है इस लड़की का, उसने ये देखिए हाथ में गुलेल ले रखी है ना, गुलेल से ये कंकड़ जो है, ये कंकड़ मारा आम में। ठीक है, लड़के ने क्या करा, आम में गुलेल से कंकड़ मारा और जो कौवा है वो देख रहा है ये सब। उसके बाद इस वाले चित्र में हम देखेंगे कि जैसे ही कंकड़ उस आम में लगा तो आम टूटा। आम टूट रहा है और लड़की और लड़का ये दोनों भाई बहन जो हैं उस टूटते हुए आम को देख करके खुश हो रहे हैं, और कौवा भी एकदम तेज गति से आम की ओर उड़ता हुआ जा रहा है। ये देखिए यहाँ पर बैठा हुआ है कौवा। जैसे ही कौवे ने देखा कि आम टूट रहा है तो कौवा यहाँ से उड़कर आम के पास जाने की कोशिश कर रहा है। फिर उसके बाद देखिए यहाँ क्या हुआ, आम जैसे ही पेड़ से नीचे टूटा, टूटकर गिरने ही वाला था कि कौवे ने अपनी चोंच में आम को दबा लिया। क्या करा कौवे ने? कौवे ने अपनी चोंच में आम को दबा लिया और लेकिन जैसे ही कौवे ने उस आम को अपनी चोंच में दबाया, ये देखिए यहाँ पर ये दिख रहा है ना एक छत्ता सा, ये रहा छत्ता, ये है मधुमक्खी का छत्ता। तो कौवा सीधा आम को लेकर जैसे ही ऐसे गया तो इस छत्ते में जाकर के टकरा गया और जैसे ही वो टकराया मधुमक्खियाँ उड़ने लगी। ये देखिए उड़ रही हैं ना, जगह जगह देखिए उड़ रही हैं, तो उड़ रही हैं और कौवे के पीछे पड़ गई। जैसे ही उन्होंने कौवे को डंक मारना शुरू करा मधुमक्खियों ने, उसकी चोंच से वो आम पेड़ पर रखे एक घोंसले में गिर गया। जब कौवा जो है जैसे ही उसको मधुमक्खियों ने डंक मारना शुरू करा तो कौवे की चोंच खुली और कौवा चिल्लाने लगा, काँव काँव। जैसे ही वो चिल्लाया, ये आम एक घोंसला रखा था पेड़ पर, उसमें जा गिरा। और उसी पेड़ पर ये गिलहरियां हैं, ये देखिए ये बैठी हैं ना गिलहरियां, ये इस चीज़ को देख रही हैं कि आम घोंसले में आ गिरा। अब इसके आगे क्या होता है, जैसे ही वो आम इस घोंसले में गिरता है तो ये जो गिलहरी है जो देख रही थी पेड़ पर, उस आम को उठा करके भागती हैं, उस आम को उठाकर भागती हैं। लेकिन ये जो अब इसमें देखिए जो ये अंडे रखे हुए हैं घोंसले में, ये देखिए आप देख रहे हैं ना अंडे रखे हुए हैं, इन्हीं के ऊपर तो आम गिरा था अंडों के ऊपर। तो ये जो अंडे हैं ये फूट जाते हैं और इसमें से कौवे के बच्चे बाहर आ जाते हैं। तो कौवे के बच्चे जो बाहर आते हैं, जब वो देखते हैं कि गिलहरी आम को लेके जा रही है, वो चिल्लाना शुरू कर देते हैं, काँव काँव काँव। तो आवाज़ सुन करके जो बिल्ली, ये गिलहरी जो है ये घबरा जाती है और गिलहरी के मुंह से आम गिर जाता है। ये देखिए ये आम गिर गिर गया ना, गिलहरी का मुंह खुल गया और ये आम गिर गया। आम गिरा, ये देखिए ये आम गिरता चला आ रहा है, ये आम गिरा, ये कहाँ गिरा? ये जो आदमी बैठा हुआ है इसकी पगड़ी में। ठीक है, ये देखो अब दिखाते हैं, ये आम गिरा और ये गिर गया है, एक आदमी बैठा हुआ है उसकी पगड़ी में। ठीक है, अब ये जो आम है इस आदमी की पगड़ी में गिरा तो कौवा भी देख रहा है, कौवा भी इसकी तरफ आ रहा है उड़ते हुए, और खरगोशों ने भी देख लिया। और ये जो बहन है इस लड़के की, तो इस बहन ने क्या करा, ये देखिए उस आम को देखा और जाकर के आम उस आदमी की पगड़ी में से उठा लिया।
और लड़की उस आम को लेके खुश हो गई। और देखिए ये कौए के बच्चे देख रहे हैं इसको और गिलहरी भी देख रही है कि इस लड़की ने इस आम को ले लिया। उसके बाद फिर क्या होता है, जो लड़का है वो अपनी गुलेल पर खुश होता है कि इस गुलेल से उसने अपनी बहन को आम तोड़कर दिया। और ये कौए के बच्चे जो हैं वो काँव काँव करके देख रहे हैं इन सब बातों को। अब क्या हुआ, ये कहानी हो गई ख़त्म। कैसी लगी आपको कहानी? अच्छी लगी ना? अब हम करते हैं इस कहानी के कुछ प्रश्न। तो पहला जो क्वेश्चन है इस कहानी का ये है, लिखो कहानी में पहले क्या आया। तो आपको यहाँ पर देखिए इसमें नंबर दिए गए हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो सबसे पहले आपने कहानी में क्या देखा था? ये देखो यहाँ पर आपने क्या देखा था कहानी में? यहाँ पर देखा था आपने सबसे पहले लड़की, है ना? क्या देखा था कि लड़की आम को देख रही है। तो सबसे पहले हमने क्या देखा था कहानी में? लड़की। तो यहाँ पर लिखा हुआ है, देखो लड़की लिखा हुआ है ना। उसके बाद आपने कहानी में क्या देखा? उसके बाद हमने कहानी में क्या देखा था? कौवा। क्या देखा था? कौवा। के कौवा भी उस आम की तरफ देख रहा था। ठीक है। फिर तीसरे नंबर पे आपने क्या देखा था? तीसरे नंबर पे आपने देखा गुलेल, कि लड़के के हाथ में क्या थी? गुलेल। फिर ये रही ना गुलेल, ठीक है, और ये रहा कौवा। फिर चौथे नंबर पे आपने क्या देखा? मधुमक्खी का छत्ता। क्या देखा? मधुमक्खी का छत्ता। यहाँ लिखेंगे आप मधुमक्खी का छत्ता। ठीक है। फिर नंबर फाइव पे आपने क्या देखा? नंबर फाइव पे आपने क्या देखा? देखो यहाँ क्या है, घोंसला। तो वहाँ पर भी कहानी में आपने नंबर फाइव पे घोंसला देखा था। ठीक है, तो आप लिखेंगे यहाँ घोंसला। ठीक है, ये हो गया घोंसला। फिर उसके बाद नंबर छः पे क्या था? आदमी। क्या था? आदमी।
ऐसे लिखेंगे आदमी। ठीक, अब ये क्वेश्चन तो हो गया। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन में क्या दे रखा है? अगला क्वेश्चन है, कौन कहाँ के कौन कहाँ पर था? तो पहला क्वेश्चन है, खालिस्तान के हाथ में। ये क्या बना हुआ है? ये है गुलेल। तो गुलेल किसके हाथ में था? लड़के के। किसके हाथ में था? लड़के। लड़के के हाथ में। अब ये है घोंसला। तो घोंसला कहाँ था? के ऊपर, मतलब पेड़ के ऊपर। पेड़ के ऊपर। ये क्या है? घोंसला है, ठीक है। और क्या है घोंसले में? बच्चे कहाँ पर हैं? घोंसले में। तो क्या लिखेंगे हम? बच्चे कहाँ हैं? घोंसले में। ठीक है, यहाँ भी लिखेंगे घोंसले में। ठीक है, उसके बाद है गिलहरी। गिलहरी कहाँ थी? पेड़ के ऊपर, ऊपर। ठीक है, ऐसे। फिर है आदमी। क्या ये, ये क्या है? आदमी है। ठीक है, और आदमी ने क्या पहन रखा है? पगड़ी। क्या पहन रखा है? पगड़ी। तो के सिर पर। पगड़ी किसके सर पर है? आदमी के। तो यहाँ लिखेंगे आदमी के सिर पर। कहाँ है पगड़ी? आदमी के सिर पर, क्योंकि आम कहाँ गिरा था? पगड़ी पर। ठीक है, तो बच्चों ये थे आपके पाठ के प्रश्न उत्तर। तो आशा करती हूँ आपको अच्छे से समझ में आए होंगे, और यदि आपको अच्छे से समझ में आए हों और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें।